थॉट ऑफ the day, आज का विचार क्या है?
उठो, जागो और तब तक न रुको, जब तक कि लक्ष्य प्राप्त न हो जाए।
आज फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Focus On Education में। मैं एजुकेटर आप सबके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लेकर आई हूँ जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हेल्प करेगा। क्या कुछ एक खास, चलिए नजर डालते हैं। आज 28 अक्टूबर 2020 है और फर्स्ट पॉइंट क्या है, जापान किस वर्ष तक शून्य कार्बन उत्सर्जन यानी जीरो कार्बन इमिशन को प्राप्त करने का कर लेगा, यानी प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है। तो 2050 तक जापान ने कहा है कि हम जीरो कार्बन एमिशन कर लेंगे। और अगर पूछा जाए अभी रिसेंटली पीएम वहाँ के चेंज हुए यानी प्रधानमंत्री, तो जापान के प्रधानमंत्री कौन है? योशिहिदे सुगा। तो आपको सुगा याद रहेगा तो सुगा से याद रखिएगा। इससे पहले के कौन थे? एबे जी थे। एबे जी ने रिजाइन दे दिया ड्यू टू अपने हेल्थ इशू की वजह से, ये पॉइंट याद रखिएगा। और जापान कहाँ पर स्थित है? तो आपके पैसिफिक ओशन में स्थित है, इस पॉइंट को भी ध्यान रखिएगा। और अगर देखा जाए तो आपका यूरिन, यूरोपियन यूनियन और ब्रिटेन ने दो हज़ार सिक्सटी तक, साठ तक कहा है कि हम भी क्या करेंगे, जीरो कार्बन एमिशन कर लेंगे। साथ ही साथ चाइना ने भी ये लक्ष्य रखा है, ये पॉइंट भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या है, किस देश ने फ्रांसीसी वस्तुओं के बहिष्कार करेगा? तो कौन सा देश है जो फ्रांसीसी यानी फ्रांस की जितनी भी गुड्स थे उनको पूरी तरीके से बायकॉट कर रहा है यानी बहिष्कार कर रहा है, तो वो कौन है आपका? टर्की। अगर टर्की पूछा जाए या तुर्की पूछा जाए तो इसकी कैपिटल क्या है? अंकारा। और अगर इसको देखा जाए तो इसकी वाटर बॉडी किससे मिलती है? तो एक आपका, एक आपका तो ब्लैक सी से मिलती है और एक आपका भूमध्य सागर से मिलती है। भूमध्य सागर और ब्लैक सी से जो एक स्ट्रेट गुजरती है वो कहाँ पे है? इस्तांबुल से गुजरती है। उस स्ट्रेट का नाम लिखकर आप बताइएगा क्योंकि मैंने ये आपको कई बार बताया हुआ है। जब मैं यूरोप का मैप पढ़ा रही थी तब पर भी मैंने ये बात पॉइंट आपको डिस्कस किया था। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे देखें, किस राज्य ने नौ राष्ट्रीय मार्ग का शिलान्यास रखा गया है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो नाइन नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट रखा गया है, वो कहाँ पे? त्रिपुरा। त्रिपुरा की कैपिटल क्या है? अं-, अंकारा, ठीक है, अगरतला, ठीक है, ये याद रखिएगा। और अभी नितिन नितिन गडकरी जी ने ये किया था क्योंकि इनके पास क्या कौन सा मंत्रालय है? एक आपका राष्ट्रीय परिवहन मंत्रालय है और साथ ही साथ एमएसएमई का भी मंत्रालय इन्हीं के पास है, गडकरी जी के पास। और त्रिपुरा से क्या इंपॉर्टेंट है, अभी यहाँ पे फैनी ब्रिज बनकर तैयार हो गई है। फैनी ब्रिज जो है वो, वो, वो आपकी आ, बिल्कुल आपके त्रिपुरा के साउथ में स्थित है और बिल्कुल बॉर्डर के आसपास ये बहती है फैनी रिवर। किन के? आपके एक तो इंडिया के त्रिपुरा में, याद रखिएगा, और आपकी बांग्लादेश में। ठीक है, तो ये ब्रिज बना दिया गया है और इसकी एक सहायक नदी है जिसको, जिसका नाम क्या है? मुहुरी रिवर। मुहुरी रिवर को लिटिल फैनी रिवर के नाम से भी जानते हैं, इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। साथ ही साथ यहाँ पे एक और प्रोजेक्ट बन के तैयार हो गया है, वो क्या है? उदयपुर अगरतला रोड। ये उदयपुर वो उदयपुर नहीं है जो कि आपके राजस्थान में है, ये त्रिपुरा में ही एक प्लेस है जिसका नाम क्या है? उदयपुर। और उदयपुर से ये इस अगरतला तक, यानी इसकी कितनी किलोमीटर तक की है? फाइव फिफ्टी किलोमीटर अप्रॉक्स है इसकी लंबाई है और ये कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराएगा। और दूसरा इम्पॉर्टेंट पॉइंट क्या है? त्रिपुरा में ही इत्तू पढ़ो इत्तू खेलो अभियान चलाया गया था, ये पॉइंट याद रखिएगा त्रिपुरा से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखें। किस शहर में सार्वजनिक परिवहन पर चेहरे की पहचान की शुरुआत की है? तो याद रखिएगा सार्वजनिक यानी पब्लिक जो व्हीकल्स थे उन पर अब फेशियल रिकग्निशन कर रहा है कौन? आपकी दुबई। दुबई कहाँ पे है? यूएई में। अभी यूएई में ही आपकी आईपीएल कंडक्ट कराई जा रही है, हमने ये देखा था। ठीक है, और अभी जो अगर पूछा जाए कि सार्वजनिक चेहरे की पहचान का मतलब एक फेस रिकग्निशन किस कंट्री ने स्टार्ट किया है, तो वो उन्होंने अपने हर जगह पे किया है, तो वो कौन है? आपका सिंगापुर है, ये पॉइंट याद रखिएगा। और अगर पूछे कि शिक्षा मंत्री द्वारा जो माध्यमिक बोर्ड के बच्चे हैं, ठीक है, उनके लिए यानी टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों के लिए फेशियल रिकग्निशन सिस्टम लॉन्च किया गया है, तो वो कौन किया है? तो वो आपकी जो सीबीएसई है उसने ये लॉन्च किया है। तो इंडिया में सीबीएसई ने ये लॉन्च किया है फॉर डाटा, उनके रिजल्ट, उनकी सर्टिफिकेट्स को ऑनलाइन कर दिया है, जिससे कि और वो फेशियल रिकग्निशन के थ्रू उसको आराम से डाउनलोड या देख सकते हैं। सिंगापुर ने पूरे अपने हर फील्ड में जितने भी उनकी स्कीम्स होती हैं और एयरपोर्ट्स होता है, हर जगह परिवहन, हर जगह उन्होंने facial recognition as a Aadhaar card, जैसे हमारा आधार कार्ड है वैसे वहाँ पे फेशियल रिकग्निशन सिस्टम लॉन्च कर दिया। और अभी आपकी दुबई यानी यूएई ने सार्वजनिक परिवहन पर ये सुविधा प्रोवाइड करा दी है। ये ये पॉइंट याद रखिएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है वो हमारे लिए ये है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, किस देश ने हरिवंश राय बच्चन के नाम पर जहाज का नाम रख, जगह का नाम रख दिया, सॉरी जगह यानी वहाँ पे एक प्लेस था, वहाँ पे उस प्लेस का नाम उन्हें हरिवंश राय बच्चन के नाम पे रखा, तो वो कौन है? आपका पोलैंड है, याद रखिएगा। ठीक है, और अगर पोलैंड का कैपिटल पूछा जाए तो वो क्या है? वार्सिना है, तो ये पॉइंट याद रखिएगा।
और पोलैंड जो है रसिया से भी अपनी बाउंड्री शेयर करता है, इस पॉइंट को भी ध्यान रखिएगा। छोटा सा पार्ट है रसिया का जो कि यूरोप के बिल्कुल ओशन से लगा हुआ है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये, अभी ये क्या है, किस देश के तट पर लगभग सात हजार सील मर, मर गई, मतलब यहाँ पे सात हजार से, से अधिक सील जो है वो मरी पाई गई। तो वो कहाँ पे है, नाबिया ना नाम्बी या नाम्बिया बीच पर, जो कि नाम्बिया बीच ये कहाँ पर है, तो यह आपकी जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में जब सबसे नीचे आप साउथ अफ्रीका देखोगे उसके ऊपर ये है, मतलब साउथ अफ्रीका से अपनी बाउंड्री शेयर करता है आपकी ना कौन सा, नाम्बिया कंट्री, और नाम्बिया बीच पे ही, और उस बीच का नाम क्या है, उस बीच जो वहाँ पे एक बे है तो उसका नाम क्या है, वॉलविस बे, वॉलविस बे। और वॉलविस बे के जो उसके बीच का नाम क्या है, ये तो बे है मतलब उस जगह का नाम है, वो है आपकी पेलिकेन पॉइंट बीच। तो वहाँ पे सेवेंटी थाउजेंड सील्स जो है वो मरी पाई गई। तो ये बहुत बड़ी संख्या है। अगर इसकी कैपिटल पूछा जाए तो वो क्या है, विंड हॉक्स है इसकी कैपिटल, विंड हॉक्स, याद रखिएगा। और अगर पूछा जाए कि सील के बच्चों का नाम, बच्चों को क्या कहते हैं, छोटे उनके बच्चे होते हैं उन्हें पपीज कहते हैं, ये पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। और ये अपनी वाटर बॉडी अटलांटिका से, सॉरी अटलांटिक से, ओशन से, महासागर से अपनी सीमा ये साझा करता है, यानी अब समुद्र से अपनी सीमा साझा करता है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा नामीबिया से। अभी हमने देखा था ऑस्ट्रेलिया के जो आपका एकदम साउथ पा, पार्ट है ना वहाँ का, वहाँ पे भी सील मर, वहाँ पे वेल्स मरी थी और अभी देखिए सील मर गई, ठीक है। ये पॉइंट याद रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया में क्या मरे हैं, जो वेल्स होती हैं वो मर गई काफ़ी ज़्यादा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, भारतीय सेना का द्विवार्षिक कमांडर सम्मेलन कहाँ पर शुरू किया गया, तो कहाँ पर, नई दिल्ली में शुरू किया गया। ये चार दिवसीय मतलब चार दिन का है, ठीक है। द्विवर्षीय मतलब एक वर्ष में दो बार ये कंडक्ट कराया जाता है। और, और इसको कर मतलब कंडक्ट कौन करवा रहा है, मतलब इसको उद्घाटन किसने किया, तो राजनाथ सिंह ने इसका उद्घाटन किया। ये पॉइंट याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें, जल जीवन मिशन के तहत भारत और किस देश की सीमा पर जल आपूर्ति योजना का उद्घाटन किया गया, तो कहाँ पे किया गया, म्यांमार में किया गया। ये पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, वो है आपका भारतीय रेल प्राधिकरण ने किस खेल के के लिए नेशनल कोच कैंप की अप्रूवी दे दी है? तो कौन है? टेबल टेनिस जो है गेम, इसके लिए अब नेशनल कोच कैंप दे दिया गया है। और इसका आयोजन कहाँ होगा, यानी टेबल टेनिस का? तो ये आपका हरियाणा के सोनीपत पे यह आयोजन किया जाएगा। तो ये भी पॉइंट इससे याद रखिएगा, ठीक है। और अभी हरियाणा में ही चौथा fourth Khelo India movement, Khelo Khelo India जो गेम है उसका भी आयोजन कहाँ पे होगा? वो हरियाणा में होगा। इससे पहले कहाँ हुआ था? गुवाहाटी में हुआ था। और इससे पहले कहाँ हुआ था? तो वो भुवनेश्वर में हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? धान खरीद के पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष कितने प्रतिशत की वृद्धि देखी गई? तो इस पर, इस वर्ष जो है 23 प्रतिशत की वृद्धि देखी गई। अगर पूछा जाए धान कैसी फसल है, धान एस आपकी खरीफ की फसल के अंदर आता है, ठीक है, ये पॉइंट याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपकी, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, क्या है? ओक्साका, ओक्साका खादी किससे संबंधित है? तो ये भी न्यूज़ में रहा, ओक्साका खादी, ठीक है, ये खादी का एक प्रकार है। ये किस देश में है? अगर ऐसा पूछा जाए, आपको ऑप्शन दे दिया जाए इंडिया, तो इंडिया ऑप्शन नहीं है क्योंकि ये मैक्सिको में है। मैक्सिको कहाँ पर है? तो मैक्सिको आपके नॉर्थ, नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में है, यानी नॉर्थ अमेरिका में है और सबसे साउथ में है, नॉर्थ अमेरिका के सबसे साउथ में है। और इसके पश्चिम में क्या है आपके गल्फ ऑफ मैक्सिको है, और सॉरी पूरब में गल्फ ऑफ मैक्सिको है, और पश्चिम में देखेंगे तो पैसिफिक ओशन से अपनी बाउंड्री शेयर करता है। और नेक्स्ट पॉइंट क्या है, यह आपका थूथुकुडी को पर्ल सिटी के नाम से जाना जाता है। ये कहाँ पर है? तो थूथुकुडी जो कहाँ है, यह आपके तमिलनाडु में है, ये पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। ये भी नरेंद्र मोदी जो मन की बात था ना, उसमें ये इन्होंने ये, ये नामों को लिया था। नेक्स्ट क्या है, पेंसिल विलेज के नाम से किस गांव को जाना जाता है? तो ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। पेंसिल विलेज जो है वो पुल, पुलवामा जो जगह है, पुलवामा का गांव है एक ओखू गांव, ओखू गांव को हम पेंसिल विलेज के नाम से जानते हैं। और यहाँ पे पेंसिल की चीज़ें बहुत ज़्यादा बनाई जाती है, इसलिए इसका नाम ही क्या है, पेंसिल विलेज। यहाँ पे जितनी भी आपके जो एमएसएमई सेक्टर से होते हैं, जितनी महिलाएं होते हैं, उनको बहुत ज़्यादा इससे रोज़गार मिलता है, इसलिए ये बहुत अच्छा काम किया था, इसलिए इस गांव को ही पेंसिल विलेज के नाम से जाना जाता है। और ये गांव है कहाँ? तो पुलवामा में है, ठीक है, ये याद रखिएगा।
नेक्स्ट पॉइंट क्या है? स्टबल बर्निंग। स्टबल बर्निंग क्या होती है? स्टबल बर्निंग होती है आपकी जो कि धान की खेती के बाद जो धान का बच जाता है भूसा, उसे जला दिया जाता है खेतों में। तो उससे बहुत ज़्यादा क्या होती है, पोल्यूशन होती है। आप देख रहे हो दिल्ली में बहुत ज़्यादा पोल्यूशन बढ़ता जा रहा है वहाँ पे, यानी पी एम टू पॉइंट फाइव यानी पर्टिकुलेट मैटर जो है टू पॉइंट फाइव की सांद्रता डेंसिटी जो है वो दिल्ली में बढ़ रही है। तो इसके लिए कमेटी का गठन किया गया। उस कमेटी के अध्यक्ष कौन है, ये इंपॉर्टेंट है, ये है जस्टिस मदन लोखुर, याद रखिएगा मदन लोखुर इसके स्टबल बर्निंग के कमेटी के हेड हैं। ये ये पूरी तरीके से जांच करेंगे कि किस तरीके से इसको दूर किया जा सकता है, क्या प्रॉब्लम्स आ रही है, क्या हमें आगे करना चाहिए, ठीक है, इस सारे को इनको देखना है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, कुछ अवार्ड्स हैं जो हमारे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, वो क्या है, Seoul prize, Seoul peace prize 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो ये जो प्रेसिडेंट हैं किसके, ओईसी के थॉमस बैच, तो इनको किया गया है। और 2019 में ये यही award Seoul prize peace prize जो है वो पीएम मोदी को दिया गया था। तो ये पॉइंट याद रखिएगा, दो हज़ार अगर सोलह उन्नीस का पूछेगा तो पीएम मोदी, अगर 2020 का पूछेगा तो थॉमस बैच, ये नाम याद रखिएगा। और सोल प्राइज कहाँ पे दिया जाता है, तो ये आपकी जो कोरियन पेनिनसुला है ना, तो वहीं पे ये दिया जाता है। नहीं, और साउथ कोरिया की कैपिटल है सोल, तो वहीं पे ये दिया जाता है, तो इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। ये न्यूज़ में क्यों रहा, क्योंकि जो थॉमस बैच हैं ये इसको लेना तो चाहते हैं पर वहाँ पे जाके नहीं लेना चाहते ड्यू टू कोविड नाइन्टीन। अभी हमने नॉर्थ कोरिया से हमें भी देखा था कि वहाँ पे येलो डस्ट की की चीज़ों को देखा गया। येलो डस्ट क्या है, जो गोबी डेजर्ट है वहाँ से जो पवनें चलती हैं, जो विंड्स चलती हैं धूल भरी, उसी को येलो डस्ट कहते हैं, क्योंकि ये येलो रंग की दिखाई देती हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका, ये भी प्राइज है, यह क्या है, सखारोव प्राइज 2020 किसे दिया गया? तो ये दिया गया है आपका डेमोक्रेटिक ऑपोजिशन कहाँ के, बेलारूस के। तो बेलारूस के जो अपोजिट पार्टी थी, ठीक है, डेमोक्रेटिक अपोजिट, तो उन्हें ये प्राइज दिया गया है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, उसे भी हम नज़र डाल दें, वो है किस, किसने बर्ड विहर्ड श्रेणी के श्रेणी में लंदन में प्राकृतिक इतिहास संग्रहालय से किस वर्ष वन्य जीव फोटोग्राफी का पुरस्कार जीता है? तो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि वन्य जीव फोटोग्राफी अवार्ड दिया गया। किसके अंतर्गत? तो प्राकृतिक इतिहास संग्रहालय के अंतर्गत। और ये कहाँ पर है? लंदन में। किस श्रेणी के अंतर्गत? तो बर्ड ब्रीवेयर ब्रीवियर श्रेणी के अंतर्गत। और ये कौन है? ये हैं आपके संबात सोबिया। तो याद रखिएगा, ये सोबिया हैं, तो इन्हें ये दिया गया, ये मेल है, ये भी याद रखिएगा, ऐसा ना इसे फीमेल समझ रखिएगा, ठीक है। अभी क्योंकि एक इंडियन फीमेल को भी एक अवार्ड मिला है फोटोग्राफी ऑफ द ईयर, ठीक है, वो कौन है आप मुझे वो कमेंट सेक्शन में लिख कर बताइएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, किसने लॉस वेगास में सीज कप को जीतकर अपना पहला पीएजी टूर हासिल कर लिया? तो वो कौन है? वो हैं आपके जैसन कोकर कोरकर। ये अपना गल्फ का जो प्राइज़ है वो जीत गए। तो कहाँ पे ये हुआ था? लॉस वेगास में। कौन सी सीरीज थी? से सीजे कप। तो याद रखिएगा सीजे कप भी पूछ सकता है, तो किससे ये रिलेटेड है? तो ये गोल्फ जो गेम होता है उससे संबंधित है, ये भी पॉइंट पूछा जा सकता है, ठीक है। इनका पहला है और ये कहाँ के बिलोंग करते हैं? तो ये अमेरिका से बिलोंग करते हैं, ये भी पॉइंट याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, आईसीसी बैंक ने किस देश में अपना परिचालन बंद कर दिया? तो कहाँ पे बंद कर दिया? श्रीलंका में अपना जो परिचालन था वो आईसीसी बैंक ने बंद कर दिया। हमें श्रीलंका से कौन सा पॉइंट याद रखना है? यहाँ पे एक हम्बनटोटा पोर्ट है जो कि चाइना ने 99 इयर्स के लिए ले लिया है, क्योंकि हम्बनटोटा पोर्ट को किसने डेवलप किया था? चाइना ने डेवलप किया था। चाइना ने यहाँ पे लोटस टेम्पल को भी डेवलप किया और यहाँ पे एक मटाला एयरपोर्ट है, मटाला एयरपोर्ट इंडिया के द्वारा डेवलप किया जा रहा था और ये मटाला एयरपोर्ट को वर्ल्ड का सबसे एम्पटीएस पोर्ट के नाम से जाना जाता है, मतलब सबसे खाली, यहाँ पे कोई आता जाता नहीं है, बहुत फ्लाइट्स भी बहुत ही रेयर या ना के बराबर आती हैं, इसलिए इसे वर्ल्ड्स एम्पटीएस पोर्ट पूछेगा तो मटाला एयरपोर्ट है। कौन डेवलप कर रहा है? तो इंडिया इसको डेवलप कर रहा है। और यहाँ इस इंडिया, भारत और श्रीलंका के बीच में जो जल संधि है उसका नाम क्या है? पाल्क जल संधि। ये किसको किसको जोड़ती है? तो बे ऑफ बंगाल और गल्फ ऑफ मन्नार की, मन्नार को ये जोड़ती है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे नजर डालें। और हमने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि श्रीलंका का जो संविधान है, अभी यहाँ पे बीसवां संविधान संशोधन किया गया उनके आर्टिकल नंबर 19 के अंतर्गत। और जो श्रीलंका का संविधान है वो सबसे लचीला संविधान माना जाता है, ये भी पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट क्या है? वो फोर्ब्स के अनुसार वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर 2020 में किस कंपनी ने टॉप किया है? तो अभी फोर्ब्स के द्वारा एक लिस्ट निकाली गई जिसमें कि वर्ल्ड की बेस्ट एम्प्लॉयर को देखा गया। तो वो कौन सी कंपनी है? सैमसंग इसमें कंपनी है। अभी सैमसंग के एक सीईओ थे, वो भी डेथ कर गए, इसलिए न्यूज़ में रहा था ये कंपनी। और ये कहाँ की कंपनी है? तो ये आपकी कोरिया, साउथ कोरिया की कंपनी है, ठीक है। इसके बाद कौन है? अमेजन है, फिर आई बी एम है, फिर आपकी माइक्रोसॉफ्ट है, उसके बाद एल जी कंपनी है। और अगर पूछा जाए क्या इंडियन कोई कंपनी है जिसमें आई है, तो यस, थर्टीएथ पोजीशन पे है H C L technology. H C L company भी इसमें इंडिया की आई है, तो ये पॉइंट याद रखिएगा। चलिए, एक न्यूज़ आई थी, न्यूज़पेपर में था, ये था आपका Prohibition_of_Nuclear_Convention. ये है क्या? ये न्यूज़ में रहा क्योंकि ये 24 अक्टूबर को, ठीक है, 24 अक्टूबर को ये जितने भी देश थे इसके अंदर, मतलब इसको जो, जो जिन्होंने इसको साइन कर दिया, रेटिफाई कर दिया, इसके कानून को लागू मान लिया है, वो ये जो इसके अंदर जितने रूल्स हैं वो लागू हो गए। तो हम इसको देखते हैं ये क्या है, Prohibition_of_Nuclear_Weapons_Convention। तो ये आपका अडॉप्ट किया गया था 7 जुलाई 2017 में, ठीक है। और इसको साइन कब किया गया? तो 20 सितंबर 2020 में इसको साइन किया गया, मतलब इसको अडॉप्ट किया गया कि हाँ इसमें ये रूल्स होने चाहिए, उस पर डिस्कस हुई। फिर 20 तारीख को, 20 सितंबर 2017 में इसको साइन कर लिया गया लोगों के द्वारा। अगर पूछा जाए ये फोर्स में कब आ जाएगा, ठीक है, ये आ जाएगा 22 जनवरी 2021 में, यानी 2021 में ये पूरी तरीके से लागू कर लिया जाएगा। मतलब जो कंट्रीज को साइन की होंगी उन सबको ये लागू करना पूरी तरीके से मैंडेटरी यानी अनिवार्य होगा। और यहाँ ये कहाँ पर बैठक हुई थी? तो आपकी न्यूयॉर्क में हुई थी, जो कि अमेरिका में है। और इसमें कितने कंट्रीज ने साइन सिग्नेचर किया था? तो ये 84 कंट्रीज़ हैं ऐसी जो कि इसको सिग्नेचर किया है। अगर कितनी कंट्रीज़ ने पार्ट किया इसमें, तो 50 कंट्रीज़ जो थी वो पार्टिसिपेट इसमें यानी पार्ट लिया, पार्ट किया है। क्या इंडिया इसको रेटिफाई किया है? नहीं, इंडिया ने इस पर साइन नहीं किया है, ये भी पॉइंट याद रखिएगा। और अभी हम 24 को यूएन डे भी मना रहे थे, ठीक है, जिसका कितना ईयर हो गया, तो 75 ईयर हो गया। अभी हमने एक और देखा कि इसी के अंतर्गत ये किसके अंतर्गत काम कर रहा है, तो ये आपका international campaign to abolish nuclear weapon के अंदर काम कर रहा है, जिसे कि शॉर्ट फॉर्म में आई सी ए एन डब्ल्यू के नाम से आप जानते हो या आई सी ए एन के नाम से जानते हैं इसे। ये कहाँ पे फॉर्मेट हुआ था? इसको फॉर्मेशन किया गया था ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में। याद रखिएगा, ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में इसकी फॉर्मेशन की गई थी इस संस्था की। ये एक नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है और 2007 में इसको गठित किया गया था, ये पॉइंट याद रखिएगा। अगर इसका हेडक्वार्टर पूछा जाए तो वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। और इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि 2017 में इसे नोबेल पीस प्राइज़ मिला था। किसे? आपकी International Campaign of Abolish Nuclear Weapons को। ये पॉइंट याद रखिएगा। इतने पॉइंट से अभी देखिए 2020 में अगर पूछा जाए तो किसे नोबेल प्राइज़ मिला है, पीस प्राइज़ किसे मिला है? आपके डब्ल्यू एफ ओ को। ये क्या है? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को इस बार पीस प्राइज़ मिला है ना। ये कुछ पॉइंट्स थे जो हमारे एग्जाम में आ सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you aspirant.